Welcome guys, ये मेरी आ, पहली वीडियो क्लासेस हैं। फर्स्ट मैं इसे डिज़ाइन कर रहा हूँ और आ, इसका मेरा मोटो यही है कि आ, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं वो आपको अप्रोप्रिएट तरीके से और पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ, मोस्टली प्रैक्टिकल के साथ आप तक पहुँचें। और ये मेरी पहली कोशिश है क्योंकि अपने पूरे इंडिया में आ, कोई भी ट्रेनिंग्स हिंदी में बहुत ही कम मिलती हैं, सब लोग ENGLISH में ही देते हैं। ये ट्रेनिंग मैंने स्टार्ट की है उन लोगों के लिए जो प्रोफेशनल भी हैं और कुछ स्टूडेंट्स जो इस वे इस मीन्स सीरीज़ में लगे हुए हैं और इस पूरे टेक्नोलॉजीज़ में हैं, जिनको अंडरस्टैंडिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है, तो उनके लिए मैंने एक कोशिश की है कि उसे हिंदी में अपनी इंडियन लैंग्वेज में, मीन्स भारतीय लैंग्वेज भाषा में मैं उसे कन्वर्ट करके आपको टेक्नोलॉजीज़ के पॉइंट तक लेके जाऊं। पहले सबसे पहला आ, इसमें मैं आपको कुछ कंटेंट बताना चाहूँगा। ये training M C I T P means Windows server two thousand eight server के ऊपर ये स्टार्ट है मेरी, और आ, इसमें हमारे जितने भी पांच बुक्स हैं मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अभी, वो सब के सब हमारी कंटेंट्स इसमें कवर होंगे। तो वेस्ट टाइम वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं class. So this is about me. यहाँ तो मैं हिंदी सॉरी मैं क्योंकि लिख नहीं पाया हिंदी, इसमें बड़ा मुश्किल होता है, सो <laughs> uh, इसमें मैं क्षमा चाहूँगा, सॉरी। सो अबाउट मी, मैं I am working, मैं अभी I M S tech manager as a काम कर रहा हूँ चाइना में, Suzhou branch में। It is और साइड बाय साइड मैं कॉर्पोरेट ट्रेनर भी हूँ। मैं यहाँ पर नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर और सिस्टम मीन्स कंप्यूटर्स लेवल पे, वैन नेटवर्क पे, लैन नेटवर्क पे uh, उनको भी देखता हूँ और corporate trainer as a training भी प्रोवाइड करवाता हूँ इंजीनियर्स को और uh, काफ़ी स्टूडेंट्स लेवल पे भी। फ्रीलांस स्पीकर भी हूँ, कभी कभी ऑनलाइन ट्रेनिंग्स में भी मैं इंटरेस्टेड रहता हूँ और अपने जो व्यूज़ रहते हैं रिगार्डिंग the technologies issues वो भी uh, मैं डिस्कस करता हूँ लोगों के साथ। microsoft सर्टिफाइड दिए, ये अभी मैं थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा। मैं I am certified also, कुछ microsoft सर्टिफिकेशन मैंने की है, उनमें से कुछ यहाँ पर है mention. M C T Microsoft certified trainer मैं हूँ, M C I T P enterprise administrator I have done, मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, और enterprise messaging means Exchange server two thousand ten में मेरी स्पेशलाइजेशन है, तो वो भी सर्टिफिकेशन कंप्लीट है। ऑल टाइम में M C S C Windows server two thousand three track मेरा ऑलरेडी कंप्लीटेड है, और रिसेंटली uh, अभी microsoft ने uh, जुलाई दो हज़ार आठ में uh, उन्होंने एक नई सर्टिफिकेशन लॉन्च की थी server virtualization means Hyper V और विंडोज सर्वर लेवल पे, सो रिसेंटली वो भी मैंने कवर की है।
Apart from that, उसके साथ साथ मैंने अदर टेक्नोलॉजीज़ में भी अपना थोड़ा सा आ, थोड़ा कोशिश करके सर्टिफाइड इसमें भी हूँ। I am specialised in, इसमें मेरी स्पेशलाइजेशन है C C N A, C C N A security, C C N P Juniper और वगैरह वगैरह। चलो, without wasting the time, start with M C I T P. देखिए, M C I T P एक पूरा ग्रोथ पार्ट है, एक एक डेवलपमेंट है विंडोज सर्वर के अंदर। आज तक का आ, मेरे ख्याल से आ, मैं इस फील्ड में अराउंड एट ईयर से हूँ। एट ईयर से मैं डिप्लॉय कर रहा हूँ, मैनेज कर रहा हूँ इंस्टॉलेशन, ट्रबल शूटिंग, इन सभी microsoft के बहुत सारे मैंने ट्रैक देखे हैं। Windows N T, Windows server two thousand, Windows server two thousand three, eight, अभी एट चल रहा है। Uh, मुझे ऐसा लगता है कि this is the highest as per the other operating system, जो पिछले हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम से उनसे हाईएस्ट लेवल पे ये ऑपरेटिंग सिस्टम वर्कआउट करता है और इसमें बहुत ही ज़्यादा एडवांस्ड ऑप्शंस दिए गए हैं microsoft की तरफ से। और मेरे तरीके से आ, कहने के लिए आप कह सकते हैं the highly developed operating system, इसका मैं नाम देता हूँ। सबसे ज़्यादा बेहतरीन और सबसे ज़्यादा परफेक्शन लेवल पे इस ऑपरेटिंग सिस्टम को लेके जाया गया है। आ, सबसे पहले मैं इसके फ्रेमवर्क में मींस the certification planner पे मैं आपके साथ थोड़ा डिस्कस करना चाहूँगा। सबसे पहले आ, इसमें Windows server means Windows server करने से पहले विंडोज सेवन इसका प्रोफेशनल लेवल uh, उसको कर लेना ज़्यादा ज़रूरी है। आ, उसका ट्रैक हमारे पास आता है that is called M C T S Windows seven configuration. इसमें बहुत सारे ट्रैक हैं, आप seventy six eighty one, six eighty five, Windows seven की configuration, deployment and deploy images, ये बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट ट्रैक्स हैं। एडमिनिस्ट्रेशन, uh, आप इन्हें भी चूज कर सकते हैं, but I recommend that you can go for, आप जा सकते हैं सेवेंटी सिक्स एटी के साथ, क्योंकि इसमें आपके सभी फीचर्स uh, के बारे में एक्सप्लेनेशन होता है। इस वीडियो सीरीज में हम uh, इस टॉपिक को कवर अप नहीं करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक है, मीन्स नेक्स्ट सर्टिफिकेशन है इसमें M C T S Windows server two thousand eight active directory. ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इन मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग अगर आपको active directory के परफेक्शन लेवल पे नॉलेज है तो I guess आपको पूरा विंडोज server दो हज़ार आठ आता है, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है installation of active directory, conceptual point means उसके कॉन्सेप्ट समझना कि वो है क्या वो, and the third important thing उसके troubleshooting. The biggest thing is troubleshooting. Microsoft ने बहुत सारे ऐसे की फीचर्स निकाले हैं active directory के अंदर, बहुत सारे चेंजेस किए हैं जो विंडोज server दो हज़ार तीन में नहीं थे। हम डिस्कस करेंगे लेटर इस वीडियो में। active directory के बाद, the database के बाद उन्होंने नेक्स्ट इसमें ट्रैक निकाला है और नेक्स्ट सर्टिफिकेशन है that is called M C T S again, और इसे है नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर कॉन्फ़िगरेशन। इस बुक में नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर में I P version six, I P version four, NAT, R A S, D H C P, D N S, ये सभी इंफॉर्मेशन उन्होंने दी है, उसके track records, monitoring of Windows server two thousand eight, तो ये uh, सभी उन्होंने डिप्लॉयमेंट इसमें लगाया, तो ये भी वर्कआउट करेंगे, इसको पूरा करेंगे हम। नेक्स्ट इसमें उन्होंने दिया है एप्लीकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, बिल्कुल ही नया टॉपिक। इनमें से मैं आपको कहना चाहूंगा इसमें आ, उन्होंने आ, बहुत सारे बहुत सारे मीन्स मैक्सिमम नए फीचर्स हैं, जैसे टर्मिनल सर्वर जो पुराने टाइम से विंडोज server दो हज़ार से हम करते आए हैं, दो हज़ार तीन कंटिन्यू करते हैं। इन्होंने यहाँ पर टर्मिनल सर्विसेज में भी पांच डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट निकाल दिए हैं, means T S gateway, T S broker sessions, means load balancing. So ये सब फीचर्स हैं। हाइपर we, hyper we एक नया फीचर विंडोज server दो हज़ार आठ में डिस्कस करेंगे ज़रूर, हाइपर वर्चुअलाइजेशन का। तो uh, पूरा नया ट्रैक है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। मेरे मेरे ख्याल से आफ्टर active directory मुझे सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट इसी को uh, बताने में और डिस्कस करने में आता है। And last and the least seventy six forty seven, ये एंटरप्राइज एडमिनिस्ट्रेटर लेवल का है। इसमें आपको आ, एक आपका लेवल अचीव होता है कि आप multiple domains means multiple servers level पे काम कर सकते हो और मल्टीपल आपके क्लाइंट लेवल पे काम कर सकते हो। तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन देता है। अगर आपको ज़्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप आ, इस लिंक को फॉलो कर सकते हैं, आपको वहाँ पर भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। जस्ट फॉर इन केस ये आपका एक ट्रैक था और I hope इसे आप आइडियली ध्यान रखेंगे और आइडियली आपको आइडिया आएगा। स्टार्ट uh, करते हैं next M C I T P course में। M C I T P course में एक और कोर्स है जिसका नाम है server administrator. Actually the server administrator और एंटरप्राइज एडमिनिस्ट्रेटर थोड़ा सा डिफरेंस है, वो ये कि सर्वर एडमिनिस्ट्रेशन में लिमिटेड रिसोर्सेज आते हैं, जैसे आपके five servers, ten domain, fifteen domain, that to be all. ज़्यादा बड़ा आपके मीन स्मॉल बिजनेस लेवल पे जो आपका नेटवर्क होता है उस लेवल पे काम करने का इसमें आपकी सर्टिफिकेशन है। तो I recommend you because both are the little bit same, so better you should go for seventy six forty seven. मैं भी यही चाहूँगा सेवेंटी सिक्स फोर्टी के साथ फोर्टी सेवन के साथ आप जाएं तो वो आपको uh, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। यहाँ पे उन्होंने microsoft की वेबसाइट पे ये उन्होंने इंफॉर्मेशन दी है। इसमें एक छोटा सा पुराना ट्रैक है, वो है सेवेंटी सिक्स ट्वेंटी। ये आपका एक छोटा सा उन्होंने ट्रैक दिया है जो ओल्ड था विंडोज विस्टा लेवल का। राइट now उसे रिप्लेस कर दिया गया है और विंडोज सेवन में उसे कन्वर्ट कर दिया गया है। सो, ये आ, हमारा इंट्रोडक्शन वर्जन थी। Thanks for listening, सुनने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे installation and downloading of installation of active directory and उसके की कॉन्सेप्ट्स क्या हैं। Thank you.